Hello guys welcome back to my channel stylewithshree कैसे हो आप सब? I hope you all are doing great so guys आज मैंने क्रिएट किया है आप लोगों के लिए ये लाइक बोल सकते हैं wine and wine shade type का। प्लीज़ जल्दी से ये वीडियो एंड तक देखिए। और अगर ये वीडियो ये लुक अगर आपको पसंद आया हो गाइज़ देख सकते हो आप लोगों ने। मैंने यहाँ पे सिंपल से क्लिप करके हेयर्स को टक कर लिया है। देन मैंने यहाँ बड़ा सा गोल्डन कलर का इयरिंग डाल लिया है। और लाइक इसमें गोल्डन के थोड़े से ऐसे वर्क हुए हुए ना सो मैंने गोल्डन डाल लिया है गाइस और गाइज़ आप लोग बताओ कि कैसा लगा आप लोगों को ये लुक। गाइज़ अगर आप लोगों को ये लुक पसंद आया हो सो प्लीज़ से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे मैं आगे ऐसी वीडियोस लेके आती रहूँ तो आप नोटिफाई हो जाओ। थैंक यू सो गाइज़ अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल जिससे कि आगे कोई भी वीडियो आए तो आप नोटिफाई हो जाओ। एंड गाइज़ कैसा लगा आप लोगों को ये लुक आज का? सो, देख सकते हो बहुत प्यारा मेकअप हुआ है गाइज़ मेरे को तो मतलब ऑन कैमरा तो पता नहीं बट ऑफ़ कैमरा इतना अच्छा लुक निकल के आया है, इतना अच्छा आई लुक निकल के आया है, इतना अच्छा फेस निकल के आया है। मीन्स मैं सोची नहीं थी कि करते करते इतना अच्छा लुक निकल के आ जाएगा। सो गाइस बहुत अच्छा मेकअप हुआ है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। So let's get started
सो या गाइज़ यहाँ पे मैंने सबसे पहले लिया है वैसलीन का मॉइस्चराइज़र जो कि एक जेल बेस्ड में है। सो गाइज़ अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप हमेशा जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र ही यूज़ करें। सो, यहाँ पे मैंने मॉइस्चराइज़ कर लिया है अपने फेस को अच्छे से। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने मॉइस्चराइज़र के बाद ले लिया है प्राइमर एंड प्राइमर मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का पर्ल प्राइमर। तो ये जो प्राइमर है ना गाइज़ ये आपके फेस में एक शीन लेके आता है। लाइक हम बोल सकते हैं कि आ, अभी लैक्मे का जो लूमी क्रीम आया है एंड उन सब के जैसे वर्क करता है ये। लाइक एक इल्यूमिनेटर इल्यूमिनेटिंग शाइन जो है ना वो आपके फेस में लेके आता है। सो देख सकते हो कितने अच्छे से फेस शाइन कर रहे हैं। हाँ देन गाइज़ यहाँ पे मैंने ले लिया है कंसीलर। एग्जैक्ट अपने स्किन टोन से वन शेड एक शेड लाइट सॉरी लाइट बोलती हूँ गाइज़ डार्क लिया है मैंने। डार्क इसलिए लिया है गाइज़ कि जितने भी मेरे फेस में पिगमेंटेशंस हैं और जितने भी डार्क सर्कल्स पिगमेंटेशंस वगैरह हैं वो इससे हाइड हो जाएँगे। उसको एक लेयर कवर अप कर देगा ये। तो इसलिए मैंने जस्ट अपने शेड से वन शेड डार्क यूज़ किया था गाइज़ और गाइज़ अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ बेस के लिए एन वाई बे का पैन केक ठीक है? ये इसको मैंने रिव्यू नहीं किया है गाइज़ अभी तक। ये बहुत टाइम हो गया मेरे को मंगाए, शादी से I think पहले ही मंगाया था मैंने, या शादी के बाद मंगाया था, मेरे को याद नहीं है गाइज़ लेकिन मैंने उसका रिव्यू करना था और किया नहीं है। और गाइज़ उसके बाद मैं यहाँ पे आ, उसके साथ मैंने ना जो वन शेड डार्क मैंने कंसीलर यूज़ किया था ना वो मैंने यहाँ पे इसके साथ मिक्स किया है। इसलिए मिक्स किया है गाइस क्योंकि ये जो पैनकेक है वो मेरे स्किन टोन से वन शेड क्या बोलना चाहिए लाइट आ गया है वन टू शेड लाइट आ गया है। बहुत ज़्यादा लाइट था मेरे स्किन टोन से एकदम वाइटिश टाइप का था देख सकते हो आप लोग। सो इसलिए मैंने उस पर ये मिक्स कर दिया जिससे कि वो मेरे स्किन टोन का बन गया है। देख सकते हो गाइस बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा है कि मैंने कुछ अलग एकदम वाइट वाइट नहीं लग रहे हैं ना? मेकअप कभी भी एकदम वाइट वाइट अच्छा नहीं लगता। जितना नेचुरल मेकअप होता है जितना अपने स्किन टोन का होता है उतना अच्छा लगता है। सो इसलिए गाइस देखो मैंने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। Then guys यहाँ पे मैंने ब्यूटी ब्लेंडर लिया है। पहले मैंने ब्रश की हेल्प से उसे अच्छे से ब्लेंड कर दिया गाइज़ उसके बाद कोई भी हार्श लाइन ना लगे, इसलिए मैंने ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ कर लिया। Then guys यहाँ पे मैंने लिया है मेबलिन का वन ट्वेंटी एट इसका शेड है। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने लिया है कंसीलर मेबलिन का। सो जितने भी हमारे हाईलाइटिंग एरियाज़ होते हैं गाइज़ वहाँ हम इसे हाईलाइटिंग कंसीलर वहाँ पे अप्लाई करते हैं गाइज़ तो यहाँ पे मैंने लगा लिया है कंसीलर। तो अब इसे हम चलो अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं guys with the help of beauty blender. तो गाइज़ आप ब्रश की भी हेल्प से, स्मॉल ब्रश की हेल्प से इसे ब्लेंड कर सकते हैं, लेकिन ब्यूटी ब्लेंडर से आपकी मर्ज़ी है, आपको जैसा अच्छा लगता है, मीन्स जैसे करने में करते बनता है आपको वैसे करो आप। सो, यहाँ पे मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है गाइज़। Then यहाँ पे फिर मैं करूँगी अब मैं पाउडर करूँगी गाइज़। तो यहाँ पे मैं लूज़ पाउडर ले रही हूँ, मैं आपको दिखाना भूल गई। मैंने यहाँ पे लैक्मे का लूज़ पाउडर यूज़ किया है गाइज़। सो इसे मैं अच्छे से ना, आज मैं बेकिंग कर रही हूँ। सो गाइज़ बेकिंग करने से क्या होता है ना कि इसे हम थोड़े देर के बाद हटा देंगे। बेकिंग करने से गाइज़ होता ये है कि जितना प्रोडक्ट चाहिए है ना उसको सेट होने के लिए वो ऑब्ज़र्व कर लेता है फेस और बाकी हम उसको रिमूव कर देते हैं। और अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रीज लाइन है वो सब है तो आप लूज़ पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। और समर का टाइम था गाइज़, इसलिए आप समर के टाइम में लूज़ पाउडर। सो या गाइज़ यहाँ पे मैंने लिया है रिवॉल्यूशन का पैलेट आई शेडो पैलेट जिससे मैं अपना आईब्रो फिल कर रही हूँ guys. So eyebrow daily daily पूरा फिल करना, दिखाना मीन्स बोरिंग हो जाता है गाइज़ इसलिए मैंने फिल कर लिया है। और फिर मैं यहाँ रिवॉल्यूशन का पैलेट ले रही हूँ और इसमें से मैं अपना I look complete करूँगी गाइज़ तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक ट्रांजिशन शेड को और उसे मैं जस्ट क्रीज लाइन पे प्लेस कर रही हूँ। और गाइस सिर्फ आप आई मेकअप का वीडियो एकदम डिटेल में आप आई मेकअप के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मेरे को कमेंट करें गाइस तो मैं आप लोगों के लिए सिर्फ आई मेकअप का वीडियो लेके आऊँगी जिसमें मैं आपको डिटेल में आई मेकअप बताऊँगी। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने ले लिया है एक आ, बोल सकते हैं पर्पलिश शेड को डार्क पर्पल शेड को। लाइक like, जो मैंने ड्रेस पहना है ना wine शेड में जस्ट उस टाइप का आई मेकअप करूँगी गाइज़ आज मैं। तो देख सकते हो आप। अब फिर मैंने लिया है एक पिंक कलर को लाइट पिंक पीच कलर बोल सकते हैं हम। पीच शेड को लिया है गाइज़ और उसको फिर से मैं क्रीज़ के थोड़े ऊपर ब्लेंड कर रही हूँ क्योंकि देख सकते हो आप लोग मेरी आँखें जो है वो छोटी है स्मॉल आइज़ है। तो स्मॉल आइज़ में ना हमको एकदम से डार्कर के तरफ़ नहीं जाना है, लाइटर फिर डार्कर फिर ऐसे में जो है ना हमारा I look जो है वो बड़ा दिखता है। तो यहाँ पे हमको जो आईज छोटा है उसको और छोटा नहीं दिखाना है, उसको बड़ा दिखाना है, तो इसलिए कलर को हम ऐसे प्लेस करते हैं। सो गाइस सेकंड साइड देख सकते हो मैंने पीच कलर का लिया है शेड और उसे मैं, और गाइस ये पूरे I look के लिए मैंने सिर्फ रिवॉल्यूशन का पैलेट यूज़ किया है। उसके बाद फिर मैं डार्क पिंक शेड ले रही हूँ गाइज़। उसके बाद फिर मैं ये wine शेड ले ले रही हूँ। तो गाइज़ आज ना मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया क्योंकि बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाता है वीडियो और आप लोग भी बोर हो जाते होगे। सो इसलिए गाइज़ मैंने बहुत ज़्यादा लेंदी वीडियो नहीं बनाया है, शॉर्ट में ही आ, समझाया है सब कुछ। और गाइज़ उसके बाद यहाँ पे मैंने शिमर अप्लाई कर लिया है गोल्डन कलर का। तो आज मैंने किसी भी ग्लिटर आई मेकअप लुक नहीं किया है गाइज़ क्योंकि दो वीडियोस हो गए मैंने ग्लिटर ही किया है। सो इसलिए आज मैंने शिमर टाइप का आई मेकअप दे दिया है गाइज़। तो देख सकते हो आप लोग कितना प्यारा लुक ले निकल के आया है, कितना प्यारा आई मेकअप लग रहा है गाइज़। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे लोअर लैशेस को भी, लैश लाइन को भी कंप्लीट कर लूँगी गाइज़, ठीक है। तो मैं जो शेड मैंने ऊपर अप्लाई किया था उन्हीं सब शेड को मिक्स करके मैं नीचे अप्लाई कर लूँगी गाइज़। उसके बाद मैंने अपने ब्रोबोन को भी हाईलाइट कर लिया है गाइज़। और अब मैं कर रही हूँ आईलाइनर। आईलाइनर के लिए गाइज़ मैंने यूज़ किया है कलर गर्ल का आईलाइनर। Then मैं ना आज एक विंग आईलाइनर मैंने क्रिएट किया है गाइज़ यहाँ पे मैं ले रही हूँ मस्कारा। मस्कारा के लिए गाइज़ मैंने यूज़ किया है मेबलिन का हाइपर कर्ल मस्कारा। सो देख सकते हो अब मैं अपने लोअर लैशेस को भी मस्कारा कर ले रही हूँ गाइज़ then यहाँ पे मैंने ले लिया है काजल। काजल के लिए मैंने एलेटिन का काजल यूज़ किया है गाइज़ एंड यहाँ पे मैं अपने वाटर लाइन पे काजल जो है वो ड्रॉ कर लूँगी गाइज़ सो या सो गाइज़ आज के makeup look में इतना ही था और ये देखो आई कितना अच्छा हो के आया। Then यहाँ पे मैंने कॉन्टोर ले लिया है गाइज़ कॉन्टोर और ब्लश मैंने नहीं कंप्लीट किया था, सिर्फ़ बेस मेकअप करके छोड़ दिया था गाइज़ तो कॉन्टोर के लिए मैंने लिया है शुगर का कॉन्टोर पैलेट। Then यहाँ पे मैंने नोज़ पे भी कर लिया है गाइज़ सो मेरे को पसंद है कि एक शार्प लुक जब आता है तो वो बहुत प्यारा लगता है। Then यहाँ पे मैंने स्विस ब्यूटी का ब्लशर पैलेट ले लिया है गाइज़ और ब्लश कर रही हूँ। और आज मैंने ब्लशर ज़्यादा ही रखा है, आप लोग बोलोगे इसलिए मैं बता देती हूँ आप लोगों को कि गाइज़ मैंने आज ब्लशर ज़्यादा ही रखा है थोड़ा। और then उसके बाद मास्टर क्रोम हाइलाइटर ले लिया है मैंने मेबलिन का। और गाइज़ ये न्यू का न्यू हाइलाइटर है बट मेरे से वो टूट गया है और पूरा है उसमें अभी भी बट ये है कि वो ब्रोक हो गया है, टूट चुका है। और सो मैंने ये हाइलाइटर भी आज मैंने बहुत ज़्यादा नहीं किया है, जितना चाहिए उतना ही किया है। सो गाइज़ आज का मेकअप बहुत अच्छा निकल के आया था। Then यहाँ पे मैं ले ले रही हूँ लिप बाम निविया का लिप बाम निविया का लिप बाम लिया है गाइज़ मैंने। या सो सॉरी गाइज़ यहाँ पे ऊपर वाली बड़ी मम्मी आ गई थी, उनको चाबी देना था, इसलिए मैं चली गई थी थोड़ा सा। सो यहाँ पे मैंने लिप को लाइन कर लिया है लिप लाइनर से। एंड यहाँ पे मैंने जो मेरे ड्रेस का सेम मैचिंग मैंने लिपस्टिक लगा ली है गाइज़ और ये मैट में भी था मेरे पास बट uh, मेरे को यही लगाने का मन किया, थोड़ा सा ग्लॉसी ग्लॉसी इफ़ेक्ट दे रहा है इसलिए। सो गाइज़ then यहाँ पे मैं ये पहन लूँगी। सो गाइज़ देख सकते हो कितना प्यारा लुक निकल के आया है गाइज़ तो आज के मेकअप में यही था गाइज़ सो आज के वीडियो में यही था गाइज़ कैसा लगा आप लोगों को लुक कमेंट करके बताओ। और आप लोगों को कैसा कैसा मेकअप चाहिए, कैसा कैसा लुक चाहिए, कुछ भी पूछ सकते हो गाइज़ आप लोग मेरे को तो कमेंट करो जल्दी।